आप सभी श्रोता बंधुओं को मेरा प्यार भरा नमस्कार। उम्र बढ़ने के साथ साथ बालों का सफ़ेद होना बेहद स्वाभाविक है, लेकिन बदलती जीवन शैली, प्रदूषण और खान पान की गड़बड़ी जैसी बहुत तेरे बदलावों के फलस्वरूप बालों का कम उम्र में सफ़ेद हो जाना आज हर चार में से एक व्यक्ति की समस्या तो है ही। आप बालों की लाख कलरिंग कर लें, डाई से छुपा लें या सफ़ेद बाल हटा लें, ये सब आपकी समस्या का प्रभावी हल कभी भी नहीं हो सकता है। इसके लिए यह समझना बेहद ज़रूरी है कि इस समस्या की जड़ क्या है तो ही इससे निपटने में आपको आसानी होगी। क्यों होते हैं समय से पहले सफ़ेद बाल? समय से पहले बाल सफ़ेद होने के पीछे कोई एक कारण हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है। इस समस्या के पीछे संभावित कारणों में से कुछ भी आपके बालों को समय से पहले सफ़ेद कर सकता है। खान पान में गड़बड़ी की समस्या से भी बाल समय से पहले सफ़ेद हो जाते हैं। विटामिन बी, आयरन, कॉपर और आयोडीन जैसे तत्वों की कमी से अक्सर यह समस्या होती है। जो लोग छोटी छोटी बातों पर बहुत अधिक तनाव लेते हैं, उनके बाल भी कम उम्र में ही सफ़ेद हो जाते हैं। इतना ही नहीं, जिन्हें घबराहट, पैनिक अटैक, डर, जलन इत्यादि समस्याएँ बहुत अधिक होती हैं, उनके साथ भी यह समस्या अधिक होती है। कुछ लोगों को यह समस्या आनुवंशिक रूप से होती है। ऐसी स्थिति में इस समस्या से निपटना बेहद मुश्किल होता है। जो लोग अपनी स्वच्छता में अक्सर कोताही बरतते हैं, उन्हें भी यह समस्या अधिक होती है। ख़ास तौर पर अगर बालों की सफाई सही तरीके से नहीं होती है तो भी यह समस्या हो सकती है। लंबे समय तक बीमार रहने वाले लोगों के बाल भी जल्द सफ़ेद होते हैं। पर्यावरण में मौजूद प्रदूषण से कम उम्र में बाल सफ़ेद होते हैं। बहुत अधिक केमिकल वाले शैम्पू, केमिकल डाई या रंग और महक वाले तेल से भी बाल सफ़ेद होते हैं। रूटीन में लाएं ये बदलाव। कम उम्र में बाल सफ़ेद होने से कुछ हद तक रोकना है तो अपनी जीवन शैली में आपको बदलाव करना होगा। स्वस्थ और संतुलित डाइट लें। विटामिन बी से भरपूर भोजन, दही, हरी सब्जियां, गाजर, केला इत्यादि का सेवन करें। इनसे सिर में रक्त का प्रवाह ठीक होता है और बाल बेजान नहीं होते हैं। केमिकल हेयर कलर और डाई से दूर रहें। कई बार इनके इस्तेमाल से कुछ समय के लिए भले ही आपके बाल काले दिखाई देते हों, लेकिन दुगनी तेज़ी से बाल सफ़ेद भी होते हैं। अगर आप बहुत तेज़ महक वाले तेल का इस्तेमाल करते हैं तो इनकी जगह नारियल या सरसों के तेल का इस्तेमाल करें। इससे बालों की रंगत लंबे समय तक बरकरार रहेगी। जिस तरह धूप में निकलने से पहले आप अपनी त्वचा को स्टोल या स्कार्फ से ढकते हैं, उसी तरह बालों को भी प्रदूषण से बचाना जरूरी है। ट्रैफिक के बीच बालों को कवर करके रखें, बाल लंबे समय तक अपनी रंगत नहीं खोएंगे। इसके लिए आप बेझिझक होकर आंवला, शिकाकाई इत्यादि का उपयोग करें। आंवले को न सिर्फ डाइट में शामिल करें, बल्कि मेहंदी में लगाकर या घोल बनाकर बालों की कंडीशनिंग करते रहें। चाहे तो आंवले को बारीक काट लें और गर्म नारियल तेल में मिलाकर सिर पर लगाएं, इससे भी बाल सफ़ेद नहीं होंगे। इसके अलावा कढ़ी पत्ता खाने से भी बाल जल्दी सफ़ेद नहीं होते हैं। भोजन में कढ़े पत भोजन में कढ़ी पत्ते का इस्तेमाल भी करें। आंवले की तरह ही कढ़ी पत्ते को भी बारीक काट लें और गर्म नारियल तेल में मिलाकर सिर पर लगाएं। नेचुरल हेयर डाई का इस्तेमाल करें, जैसे मेहंदी, चाय पत्ती का पानी, चुकंदर का रस। इनसे बालों को ज़रूरी तत्व भी मिलेंगे और इनका रंग भी बरकरार रहेगा। यह बालों के झड़ने को रोकता है। इसके अलावा अगर मान लीजिए आपके बाल सफ़ेद हो ही गए हैं तो आप एक उपाय कर सकते हैं घरेलू, जिससे कि आपको फ़ायदा होगा। इसके लिए आप नारियल ऑयल लीजिए दो चम्मच और नींबू का रस लीजिए और प्याज का रस, इन तीनों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लीजिए और इससे बालों की स्कैल्प में यानी कि जड़ों में, रूट में आप मालिश कीजिए। फिंगर से, आपको उंगलियों से करना है। इससे पहले ध्यान रखें कि बाल क्लीन कर लें, किसी भी अच्छे कंडीशनर से या शैम्पू से बाल को अच्छे से धो लें। इसके बाद बालों को सूख जाने दें। इसके लिए तौलिए से पहले बालों को ढक करके छोड़ दें थोड़ी देर तक, मलें नहीं, क्योंकि कमज़ोर बालों को अगर तौलिए से मलेंगे तो वो टूटते हैं। आप केवल उस पर डैप करके पानी को सुखा दें, फिर सूखने दें हेयर को। फिर आप इस मिश्रण से, इस लिक्विड से अपने बालों की जड़ों में मालिश करें हल्के हाथों से, और रात में करें ताकि सारी रात ये आपके हेड पर लगा रहे, सिर पर लगा रहे, जिससे कि आपके बाल मजबूत होंगे और धीरे-धीरे काले हों, यानी कि धीरे-धीरे उनमें जान आने लगेगी, बेजान और दो मुँहे बाल ख़त्म होने लगेंगे, आपके बाल स्वस्थ और मजबूत हो जाएंगे और असमय काले हो रहे होंगे तो वो काले होने बंद हो जाएंगे, रुक जाएंगे। तो ये था आज का हमारा देशी नुस्खा आप सभी के लिए। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।